नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब? तो मैं आपकी हिंदी अध्यापिका आपके सब, मेरी सातवीं कक्षा के लिए लाई हूँ पाठ नंबर दो, जिसका नाम है भिखारी। तो हम ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करते हैं हमारा पाठ नंबर दो, भिखारी। पाठ नंबर दो, भिखारी। इस कहानी में क्या कहा गया है कि एक भिखारी था जिसका नाम साईं था और एक लड़का था जो आठ वर्ष का बालक था जिसका नाम था मोहन। उसकी एक आदत थी, वह रोज़ दोपहर को मोहन के घर आ जाता और वहीं मोहन के साथ बैठकर घंटों बातें करता था। मोहन को भी साईं के साथ बातें करना अच्छा लगता था, परंतु उसे ऐसी हालत में देखकर मोहन को बड़ा दुख भी होता था। इसीलिए वे अपनी माँ से उसे, उन्हें उनकी मदद करने के लिए कहता था, परंतु उसे अपने पिताजी से बहुत डर लगता था, क्योंकि वह सोचते थे कि साईं जैसे भिखारी ढोंगी होते हैं, उनके साथ ऐसे मित्रतापूर्ण संबंध नहीं रखने चाहिए। परंतु फिर भी साईं के दो, साईं उस मोहन बच्चे से बहुत प्यार करता था और उसके घर आ जाता था। उसके द्वारा दी गई दो रोटी उसे बड़े चाव से खाता था और खुश रहता था। एक दिन क्या होता है कि मोहन जब साईं को खाना दे रहा था तो उसके पिताजी उसे देख लेते हैं। जब उसके पिताजी देख लेते हैं तो वो उस भिखारी को और मोहन को बहुत डांटता है और साईं को को साईं भी वहाँ से चला जाता है। इस घटना के बाद साईं ने मोहन के घर आना छोड़ दिया था। एक दिन अचानक मोहन जब स्कूल से आ रहा था तो उसकी नज़र साईं पर पड़ी तो वह साईं को बुलाने लगा और इतने दिनों के बाद साईं और मोहन एक दूसरे को देखकर बहुत खुश हुए। तो मोहन उनसे साईं से पूछने लगता है कि क्या बात है साईं, तुम अब हमारे घर क्यों नहीं आते? तो मोहन तो साईं बोलता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, मैं अब तुम्हारे घर आ जाया करूँगा। तभी अचानक से एक लड़का वहाँ से आता है भागता हुआ, तो और जो साईं के पास एक गठरी होती है जिसे जिसको लेकर वो भाग जाता है। इसके पीछे पीछे साईं भी भागते हैं तो उसे खंभे से टकरा कर गिर जाते हैं, तो उनके सिर में से खून निकलने लग जाता है और वह साईं वहीं बैठ जाते हैं। <clears throat> तभी उन उस लड़के को उसके पिताजी, मोहन के पिताजी पकड़ लेते हैं और मारते हुए साईं के पास लेकर आते हैं। जब बच्चा रोने लगता है तो साईं को अच्छा नहीं लगता, तो वो मोहन के पिताजी को कहता है कि इसको मत मारो, बच्चे तो भगवान का रूप होते हैं।
तो मोहन के पिताजी ने कहते हैं कि फिर तुम अपने गुदड़े लेने गुद्दड़ लेने के लिए क्यों इसके पीछे भाग रहे थे, क्यों नाटक कर रहे थे? तो साईं बोलते हैं कि जो जो गुदड़ होते हैं उस, उसको लेकर बच्चे पीछे भागते हैं तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है उनके पीछे भागना, क्योंकि वे सोचते हैं कि जो बच्चे होते हैं वो भगवान का रूप होते हैं, क्योंकि पैसा सोना चांदी तो चोर चुरक्के चुराते हैं, परंतु गुद्दड़ जो होते हैं जो बच्चे ही लेकर भागते हैं। इतनी बात कहने पर, इतनी बात कहने के बाद साईं बालक को पुचकारता है और उसे गले से लगा देता है। ये बात, ये सब कुछ देखकर मोहन के पिताजी का भी दिल पिघल जाता है और वह उन्हें कहते हैं, तुम तो साईं नीरे गुदड़ भिखारी हो। फिर सभी लोग वहाँ पर जो आए हुए थे, खड़े हुए थे, वो सब अपनी अपनी एक अपनी अपनी राह पकड़ लेते हैं और मोहन और साईं और एक दूसरे के करीब आ जाते हैं और इसका मतलब है कि वो एक दूसरे को और अच्छी तरह से समझने लग जाते हैं। इस कहानी में ये बताया गया है कि हमें भिखारियों को दुत्कारना नहीं चाहिए, दुत्कारना नहीं चाहिए, बल्कि उनकी जितनी हो सके सहायता करनी चाहिए। ओके बच्चों, तो देखने के बाद बच्चों आपने इस पाठ को अच्छे प्रकार से पढ़ना है। पढ़ने के बाद इस पाठ के शब्द अर्थ आपने अपनी उत्तर पुस्तिका पर करने हैं। पेज नंबर बारह का क भाग का लिखित भाग आपने लिख, ख ख नहीं, ग आपने अपनी उत्तर पुस्तिका पर करने हैं। ग अड़ च च रहने देना, छ आपने अपनी बुक पर, किताब पर करने हैं और इसका व्याकरण भाग भी आपने अपनी व्याकरण की उत्तर पुस्तिका पर करना है। ओके, धन्यवाद बच्चों।